हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और जैसे कि मैंने बच्चों को प्रॉमिस किया था एनालिसिस का पार्ट डिस्कस करते वक्त, किस चीज़ का एनालिसिस, जब हम CA FOUNDATION के पेपर का एनालिसिस कर रहे थे तो मैंने बच्चों से कहा था कि मैं आपके लिए कुछ क्वेश्चंस के सॉल्यूशन लेकर आऊँगा, और उसमें से बहुत ज़्यादा जो मेरे पास डिमांड आई है वो आई है फाइनल ACCOUNTS के क्वेश्चन की, कि फाइनल ACCOUNTS का क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए सर, वो कैसे सॉल्व होगा, थोड़ा सा हटकर क्वेश्चन आया था, तो मैं उसका क्वेश्चन आपके सामने अब पूरा पूरा करके दिखा रहा हूँ। हमने ICAI के जो पेपर था उसको आपके साथ लेकर पूरा का पूरा क्वेश्चन आपके सामने सॉल्व करना है, और आपको अगर इनकेस कोई डाउट आता है या आपको किसी और क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी चाहिए हो तो आप उसको बाद में मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम उसके लिए भी उसकी वीडियो बनाकर आपके सामने लेकर आएंगे। ठीक है, सो अब स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे आपका और हमारा भी। सो हम यहाँ पर आपके सामने सीधा पेपर लेकर आते हैं। पेपर में आपके सामने ये दस मार्क्स का फाइनल ACCOUNTS का क्वेश्चन जो आया था उसके बारे में बात करते हैं सीधा। सो जी, यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया है वो क्या है, करुणा ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया है। Karuna decided to start business of fashion garments under the name of Messrs Designer Wear on first April 2020। ये फर्स्ट डेट पे हुआ है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये फर्स्ट डेट पे हो रहा है तो हमें डेट्स को लेकर इतनी दिक्कत नहीं आएगी। She had saving of about rupees ten lakh and she invested rupees three lakh out of her savings. इसने वैसे तो अपने पास दस लाख रुपए जोड़ रखे हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ तीन लाख रुपए ही इसने अपने बिजनेस में इन्वेस्ट किए हैं, और तीन लाख रुपए का अमाउंट ही borrowed equal amount from bank, तीन लाख रुपए का लोन लिया है। यानी कि टोटल मिलाकर छह लाख रुपए के साथ अपना बिजनेस स्टार्ट कर रही है, जिसमें तीन लाख रुपए अपना लगा रही है और तीन लाख रुपए लोन की फॉर्म में है। She purchased a commercial space for five lakh rupees and further spent one lakh on its renovation to make it ready for business. यानी कि इन्होंने एक एसेट खरीद लिया है, एक बिल्डिंग परचेज कर ली है, वो उन्होंने छह लाख रुपए की खरीदी है, पांच लाख रुपए उसका परचेज प्राइस था और एक लाख रुपए उसका रेनोवेशन हो गया। और आप जानते हैं कि जो भी खर्चा एसेट को परचेज करने के वक्त होता है वो सारा का सारा आप कैपिटलाइज कर सकते हैं। तो ये अमाउंट छह लाख रुपए पूरा का पूरा बिजनेस परचेज में चला गया है। उसके बाद इन्होंने लोन की रीपेमेंट करनी शुरू करी है इन फर्स्ट ईयर। कैसे कैसे किया है, इन्होंने क्वार्टरली पेमेंट कर रखी है, thirtieth June, thirtieth September, thirty first December, thirty first March. पंद्रह हजार का प्रिंसिपल, नौ हजार का इंटरेस्ट, यानी कि टोटल पेमेंट जो गई है वो चौबीस हजार रुपए की गई है। ऐसे ही अगली बार में प्रिंसिपल सेम है, इंटरेस्ट थोड़ा सा कम हो गया है, फिर प्रिंसिपल सेम है, इंटरेस्ट थोड़ा सा और कम, फिर प्रिंसिपल सेम, इंटरेस्ट थोड़ा सा और कम। ये सारी की सारी ट्रांजैक्शन भी आपको इस फाइनल ACCOUNTS को बनाते वक्त इंक्लूड करनी है। आज से पहले कभी ऐसा क्वेश्चन पूछा नहीं गया है। आपने ऐसी चीजें कर रखी हैं लेकिन पार्टनरशिप के अंदर, तो उन्होंने पार्टनरशिप का जो लोन अकाउंट हुआ करता था उसको यहां पर डालकर कंबाइन करके क्वेश्चन एक तरह से दे दिया है।
इसके अलावा क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, in view of further capital requirement she transfer 2 lakh from her saving bank account to the bank account of the business. एक तरह से कैपिटल इंट्रोड्यूस किया गया है। उसके अलावा उसने पे किया है seven thousand rupees security deposit for telephone connection के लिए। फर्नीचर परचेज कर लिया है दस हजार रुपए का। All payments were made by cheque and all receipt in cash were deposited in the bank. जो भी पेमेंट करेगी वो चेक में करेगी और जितना पैसा आएगा कैश में भी आएगा वो भी बैंक में चला जाएगा डिपॉजिट के लिए। उसके अलावा इनकी ड्यूरिंग द ईयर जो भी ट्रांजैक्शन हुई है, टोटल सेल्स हुई हैं, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस पे किए हैं, cartage outward, entertainment expenses, miscellaneous expenses, total purchases, telephone charges, travelling expenses, maintenance expenses, electricity expenses, payable लिखा है लेकिन इसका मतलब ये आपने पे नहीं किए हैं। और उसके अलावा आपके पास है अदर इंफॉर्मेशन में इसने विड्रॉ किया है five thousand by cheque each month for her personal expenses, यानी कि फाइव थाउजेंड इंटू ट्वेल्व अगर मैं कर दूं तो सिक्सटी थाउजेंड तो ड्राइंग्स का अमाउंट आ जाएगा। उसके अलावा आपको बिल्डिंग के ऊपर डेप्रिसिएशन लगाना है, फर्नीचर के ऊपर दस परसेंट का डेप्रिसिएशन लगाना है और क्लोजिंग स्टॉक भी दिया है। ओपनिंग स्टॉक क्वेश्चन में हो नहीं सकता क्योंकि क्वेश्चन बिजनेस स्टार्ट करने की बात कर रहा था। और क्वेश्चन आपसे क्या मांग रहा है, प्रिपेयर करिए trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट। लेकिन ये इन तीन चीजों के सिवा, इन सिर्फ इन तीन चीजों से ये क्वेश्चन पूरा कंप्लीट नहीं होने वाला। इसके लिए आपको दो एक्स्ट्रा चीजें और बनानी पड़ेंगी, जो कि है एक तो बैंक अकाउंट, क्योंकि बैंक अकाउंट के बिना आपको एक तो क्लोजिंग बैलेंस ऑफ बैंक नहीं मिलेगा और जितनी भी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं उन सबको आप कैसे रिकॉर्ड करेंगे। और आपको एक और चीज बनानी पड़ेगी लोन अकाउंट, क्योंकि लोन अकाउंट के अंदर भी काफी ट्रांजैक्शंस हैं तो आपको उसके लिए एक लोन अकाउंट की जरूरत भी पड़ने वाली है। नॉर्मली एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आया करता था कि सर एक ट्रायल बैलेंस दिया है, नीचे एडजस्टमेंट्स दी हैं, ट्रायल बैलेंस की पोस्टिंग एक जगह, एडजस्टमेंट की पोस्टिंग दो जगह, काम कितना आसान हुआ करता था। लेकिन क्वेश्चन ने, और मैंने भी CA FOUNDATION के एग्जाम से पहले बच्चों को बोला था कि इंटर के एग्जाम के बेसिस पर इस बार ऐसा हो सकता है कि कोई ना कोई क्वेश्चन आप अनएक्सपेक्टेड देखेंगे। उन्होंने फाइनल ACCOUNTS का क्वेश्चन तो दिया लेकिन थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड दिया। ये मुश्किल नहीं है, ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। ऐसा टॉपिक आप CA INTER में जाएंगे तो हम आपको single entry system accounts for incomplete records में ऐसे कितने क्वेश्चन कराने वाले हैं। तो उन्होंने कुछ ना कुछ पार्ट वहां से उठाकर यहां डाल दिया है। बस आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है कि आपकी जो भी ट्रांजैक्शन हो रही है उसका डबल इफेक्ट आप कैसे शो करने वाले हैं। और डबल इफेक्ट के लिए आपको कुछ एडिशनल ACCOUNTS की जरूरत पड़ती है, जिसमें यहां पर मुझे बैंक अकाउंट की और साथ-साथ एक लोन अकाउंट की जरूरत पड़ेगी, और ये दोनों मैं वर्किंग नोट में बनाने वाला हूं। तो आइए आपके साथ मैं अब इस क्वेश्चन को शुरू करने के लिए पहले फॉर्मेट बना लेता हूं और फॉर्मेट बनाने के बाद आपके इसके बारे में बाकी की बातें करते हैं। ठीक है, तो जी ये लीजिए, हम आपके सामने जुलाई का, जुलाई 2021 क्वेश्चन नंबर ये जो है अकॉर्डिंग टू पेपर ये बन जाता है आपका फोर्थ का A part, question number fourth का A part, July attempt, July 2021 exams का। ठीक है, सो यहाँ पर हम अपने पास लिख रहे हैं क्या, सबसे पहले हमें क्या बनाना होगा जो क्वेश्चन ने डिमांड की है, एक तो trading and profit and loss account की। हमेशा आपको डेट डालने के लिए सिखाया गया है कि आप हमेशा डेट डालिए कि ये कौन से पीरियड के लिए बन रहा है, for the year ended 31 March 2021। Proper format बना लीजिएगा, एग्जाम के अंदर फॉर्मेटिंग पूरी करते हैं तभी अच्छे मार्क्स मिलते हैं। और आप जानते हैं कि एग्जाम के अंदर शीट काफ़ी मोर देन इनफ होती ही है, तो शीट्स को लेकर कंजूसी नहीं करनी है, स्पेस को लेकर कंजूसी नहीं करनी है, जितना ज़्यादा हो सके स्पेस यूज़ कीजिए। आपसे कोई वहाँ पे एक्स्ट्रा पैसे नहीं मांगता है कि आपने अगर शीट एक्स्ट्रा ले ली तो, लेकिन अगर जगह कम पड़ गई तो दिक्कत ज़्यादा आएगी, वहाँ कटिंग होना शुरू हो जाएगा, कुछ और दिक्कतें आएंगी। तो जितना ज़्यादा हो सके ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस के लिए अच्छी खासी जगह छोड़ के चलिएगा। उसके बाद आप बनाएंगे अपने पास क्या, बैलेंस शीट। और बैलेंस शीट के लिए भी एक अच्छी सी जगह आपको चाहिए ताकि बैलेंस शीट के फॉर्मेट में भी कुछ भी दिक्कत ना आए। अगर ऐसे क्वेश्चंस ICAI ने थोड़े बहुत अपनी बुक में रखे होते तो आपके लिए बहुत ही आसान क्वेश्चन था, लेकिन ICAI ने ऐसा कोई क्वेश्चन बुक में रखा नहीं, उन्होंने आपको एक ना डायरेक्ट दे दिया एग्जाम के अंदर, लो बेटा लो चेक करो आपका फाइनल ACCOUNTS आपको कितना अच्छे से आता है। और जिन बच्चों ने इस क्वेश्चन को किया भी होगा, अगर वो बेसिक फंडामेंटल जानते हैं कि अगर फाइनल ACCOUNTS करना है तो डबल एंट्री सिस्टम को फॉलो करना होता है। जो काम आप एडिशनल इंफॉर्मेशन में दी हुई एडजस्टमेंट्स का करते थे, आज भी तो वही करना है, बस इस बार पूरा क्वेश्चन ही एडजस्टमेंट्स के बेसिस पर आ गया है। तो जी ये आपकी हो गई है बैलेंस शीट, और ये बैलेंस शीट जो आप बना रहे हैं ये बन रही है एज ऑन किस दिन, 31 मार्च 2021 को। और इसके अंदर क्या-क्या चीजें आ जाएंगी आपकी, यहां पर आ जाएंगे आपकी लायबिलिटीज अमाउंट, एसेट अमाउंट। और अगर मैं यहां की बात करूं आपके साथ तो ये आपका वही particulars amount, particulars amount. Sir इसके अलावा और कुछ भी चाहिए बेटा? हाँ ज़रूर चाहिए बेटा, आपको चाहिए दो अकाउंट और जो हमारे लिए वर्किंग नोट का काम करने वाले हैं। वर्किंग नोट नंबर वन मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ पहला अकाउंट, कौन सा account sir? Bank account. Bank account के बिना इस क्वेश्चन को करने में आपको दिक्कतें आएंगी क्योंकि बहुत सारी ट्रांजैक्शन है जो आपकी बैंक के थ्रू हो रही हैं, तो उन सबका डबल इफेक्ट रिकॉर्ड रखने के लिए आपको बैंक अकाउंट की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। तो बेटर रहेगा कि आप बैंक अकाउंट बनाएं। ACCOUNTS बनाने में फाइनल ACCOUNTS के अंदर कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, कभी भी नहीं करनी चाहिए। यही चीज हम फाइनल, uh, CA INTER के अंदर सिखाते हैं, ACCOUNTS फॉर इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स के अंदर। आप जब आएंगे ना इंटर के अंदर, आपको उस चैप्टर के अंदर सबसे पहला क्वेश्चन ही इस लेवल का कराया जाएगा, इसी तरह का कराया जाएगा। सो बेफिक्र रहिएगा। फिलहाल के लिए आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा आपको, लेकिन वैसे क्वेश्चन मुश्किल है नहीं। और एक चीज मैं आपसे और बनवाना चाहूंगा यहां पर, वो है लोन अकाउंट।
एक चीज बोलना चाहूंगा कि आप सब अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो बेटा प्लीज इस क्वेश्चन को साथ साथ नोट करके या बाद में कर, खुद करके जरूर करिएगा जरूर, क्योंकि अगर आपने खुद नहीं किया, सिर्फ वीडियो को देखकर छोड़ दिया, तो बेटा फिर बाद में दिक्कत आएगी कि आपको लगेगा कि हमने कुछ सीखा नहीं, और ये आपके सीखने की चीज़ है। कोई चीज़ अगर मैं चाहता तो मैं पूरा पेपर भी सॉल्व करूँ, लेकिन उसके अंदर हर चीज़ आपने ऑलमोस्ट कर रखी होगी, आपने एग्जाम में भी करके आए होगे। एक यही क्वेश्चन है जिसके बच्चों ने तंग किया है, बच्चों को जिसने तंग किया वो एक यही क्वेश्चन था। तो प्लीज अब शुरू करते हैं। हमारे पास हमारा वर्किंग नोट नंबर टू भी बन चुका है, हमारा वर्किंग नोट नंबर वन भी आ गया था, तो शुरू करें, आ जाइए। सबसे पहला पॉइंट, बेसिक रूल, हर बात चीज के दो एस्पेक्ट। दस लाख रुपए उसके पास है, उससे हमें कुछ नहीं लेना देना। उसने बिजनेस में कितना लगाया, तीन लाख रुपए। इसके लिए आपकी पहली एंट्री होगी कि आपने कैपिटल बिजनेस स्टार्ट किया है कैपिटल के साथ, तीन लाख रुपए के साथ। तो तीन लाख रुपए बिजनेस में इंट्रोड्यूस करना, उसकी जनरल एंट्री क्या होती है sir? Bank account debit to capital account. मैंने कहा बिल्कुल सही बात है, तो बैंक अकाउंट में आ जाइए और लिखिए टू कैपिटल अकाउंट। तीन लाख रुपए के साथ बिजनेस स्टार्ट किया गया। तो सर क्या ये हमारा ओपनिंग कैपिटल है? बेटा ये एक तरह से ओपनिंग कैपिटल बोलो या स्टार्टिंग कैपिटल बोलो, आप कुछ भी कह सकते हो, जो आपने यहां पर कैपिटल के साथ एक तरह से बिजनेस को स्टार्ट कर दिया है। ऑल्दो ये कंप्लीटली ओपनिंग नहीं है, ओपनिंग वो होता है जो लास्ट ईयर चल के यहां पर आता है, लेकिन आप स्टार्ट भी कर रहे हो तो वो भी कैपिटल के नाम से ही बोला जाएगा। तो तीन लाख रुपए मैंने बैलेंस शीट में इनर कॉलम में दिखाया है, क्योंकि इसके अंदर एडिशनल कैपिटल भी आने वाला है, इसमें प्रॉफिट और लॉस भी आने वाले हैं, ड्रॉइंग्स भी आने वाली है। ठीक है सर, आगे बताइए और क्या होगा। बेटा सिमिलर अमाउंट आपने बैंक से लोन भी लिया है, तो सर हमने लोन लिया है तो हम बैंक में फिर से दिखाएंगे। बेटा एंट्री वही तो होती है, bank account debit to loan account. तो ये लीजिए लोन अकाउंट आ गया आपका, ये भी तीन लाख रुपए का आ गया। और इस तीन लाख रुपए को अब आप एक जगह और दिखा सकते हैं लोन अकाउंट के अंदर, बाय कहां से बेटा, बैंक अकाउंट से। ये भी तीन लाख रुपए का है। बताइएगा कोई भी दिक्कत परेशानी है तो मुझे बताइएगा। आप बिल्कुल बेसिक पैटर्न पे चल रहे हैं। अगर आपको लगता है कि सर कोई पॉइंट समझ नहीं आया तो आप बाद में इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि सर ये चीज समझ नहीं आई है, दोबारा से एक बार एक्सप्लेन कर दो, मैं वहीं पर आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट क्या है, उसके बाद जी आपने इसी पैसे से जो छह लाख रुपए इकट्ठा हुआ है उससे आपने अपना कमर्शियल स्पेस, एक बिल्डिंग खरीद ली है छह लाख रुपए की। तो जी अब आ जाइए, आप एंट्री करेंगे building account debit to bank. तो जी बाय बिल्डिंग पांच लाख रुपए ये प्लस एक लाख रुपए ये, टोटल मिलाकर छह लाख रुपए आपके बैंक से चला भी गया है। और ये छह लाख और कहां दिखाओगे, ये हम दिखाएंगे अपनी बैलेंस शीट के अंदर लेकिन दिखाएंगे इनर कॉलम में, क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन ने बाद में डेप्रिसिएशन का पॉइंट भी डाला हुआ है, तो डेप्रिसिएशन के पॉइंट के बारे में बात करेंगे। फिलहाल चलते हैं, जब आएगा तब करेंगे, भागने की जल्दबाजी नहीं है। मैं क्लासेस के अंदर यही सिखाता हूं कि आपके पास जो पॉइंट है वो अपने आप आ जाएगा, बस आप अपनी जगह को याद रखना कि हाँ उसको इनर कॉलम में लिखना है, आउटर कॉलम में नहीं लिखना है। अगर आपने आउटर में लिख दिया तो कटिंग करके दोबारा इनर में लिखना पड़ेगा, फिर डेप्रिसिएशन लगाना पड़ेगा। तो बेटर है कि इस चीज को याद रखें कि आपने किस तरह से काम करना है। उसके अलावा बेटा आपने चार इंस्टॉलमेंट पे की हैं इस पूरे एक साल के अंदर, चारों पे इंटरेस्ट लगा था और फिर प्रिंसिपल के साथ उनकी रीपेमेंट हुई थी। कैसे करते थे इंटरेस्ट लगाना? अगर आपने लोन लिया है तो इंटरेस्ट आपके लिए एक्सपेंस की तरह है और एक्सपेंस का बैलेंस होता है डेबिट, तो आपको अपना इंटरेस्ट डेबिट करना होगा और दूसरी तरफ उसे लोन के अकाउंट में ऐड करना होगा। तो सर हम कैसे ऐड करेंगे इसे, ये देखो, देखते जाओ। लोन अकाउंट में आप लिखेंगे सबसे पहले बाय इंटरेस्ट। ये इंटरेस्ट कौन सी डेट का है? ये डेट है आपकी थर्टीएथ जून वाली डेट का है और इस थर्टीएथ जून का इंटरेस्ट का अमाउंट था नौ हजार रुपए। हमने थर्टीएथ जून को एक इंस्टॉलमेंट पे भी कर दी है टू बैंक अकाउंट से। कितने की पेमेंट करी है हमने? पंद्रह हजार प्लस नौ हजार, ये कितना चला गया? चौबीस। ये चौबीस हजार आपका पहुंचेगा कहां पर? बैंक में, बाय लोन की रीपेमेंट थर्टीएथ जून को चौबीस हजार। ऐसे करके तीन और पेमेंट आने वाली हैं क्योंकि आपने इस साल में चार पेमेंट की थी। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा बेटा, हमें सिर्फ यही करना है, बार बार इंटरेस्ट लगाना है। इंटरेस्ट अगला कौन सी डेट पे लगा? थर्टीएथ सितंबर। कितना लगा? Eight five five zero, eight five five zero. फिर से इंस्टॉलमेंट चली गई थर्टीएथ सितंबर को टू बैंक अकाउंट, कितनी गई? पंद्रह हजार के ऊपर प्लस एट फाइव फाइव जीरो, कितना आ गया? तेईस हजार पांच सौ पचास। सर फिर से इंटरेस्ट लगेगा बेटा, लगता रहेगा। इस साल के चारों इंटरेस्ट लगा दीजिए। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को कितना लगाया? Eighty one hundred, eighty one hundred. फिर से इंस्टॉलमेंट पे कर दीजिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर वाली टू बैंक अकाउंट, पंद्रह का प्रिंसिपल प्लस एट्टी वन हंड्रेड का इंटरेस्ट ट्वेंटी थ्री वन हंड्रेड। मैं अभी इसकी बैंक में पोस्टिंग कर दूंगा। और इसके अलावा एक और इंटरेस्ट लगाएंगे आप थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन, और वो थर्टी फर्स्ट मार्च का जो इंटरेस्ट है वो है हमारा सेवन सिक्स फाइव जीरो का। और आप थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन एक और बैंक से पेमेंट कर रहे हैं, बैंक अकाउंट पंद्रह हजार plus seven six five zero, बाईस हजार छः सौ पचास, twenty two thousand six fifty. और ये तीन पेमेंट आपको ले जानी है कहां पर? अपने बैंक अकाउंट के अंदर। और जो चारों इंटरेस्ट हैं ये ले जाने हैं आपको कहां पर? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर। तो लीजिए, By loan thirtieth September, by loan thirty first December और बाय लोन एक और पेमेंट का थर्टी फर्स्ट मार्च। कितने कितने अमाउंट का है सर? ये था आपका तेईस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये, अगला था आपके पास twenty three thousand one hundred और नेक्स्ट था आपके पास twenty two thousand six fifty. Complete. और इंटरेस्ट को जाके प्रॉफिट लॉस में डेबिट कर दीजिए। ये लीजिए ट्रेडिंग अकाउंट ये हो गया, थोड़ा सा पार्ट जगह छोड़कर यहां लिख दीजिएगा इंटरेस्ट ऑन लोन। अगर आप ध्यान देंगे तो ऐसा आपने बहुत बार कर रखा है पार्टनरशिप के अंदर, ट्वेल्थ क्लास में करके आए हो, या CA के अंदर भी कर रखा है। कितना कितना इंटरेस्ट लगा? नौ हजार लगा, आठ हजार पाँच सौ पचास लगा, एटी वन हंड्रेड लगा और प्लस सेवन सिक्स फाइव जीरो भी लगा। तो जी टोटल इंटरेस्ट जो लगा है इन चारों इंस्टॉलमेंट्स का मिलाकर वो हो जाता है नौ हज़ार plus eighty five hundred, eighty one hundred plus fifty भी जुड़ेगा और सेवन सिक्स फाइव जीरो। तो जी टोटल इंटरेस्ट बन गया है थर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड का। थर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड का टोटल इंटरेस्ट आपका लगा है, ये हमने यहां दिखा दिया है प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। तो यहां तक जो मुश्किल चीजें थी वो निकल गई हैं, बाकी मुश्किल नहीं है, बाकी तो सिर्फ पोस्टिंग करनी है, क्वेश्चन को खत्म करना है। टोटल सेल्स बीस लाख रुपए कैश में हुई, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला all receipts in cash were deposited in the bank. तो बीस लाख रुपए की सेल हुई, तो बीस की सारी सेल आपने दिखानी है यहां बीस लाख रुपए। और ये बीस लाख की सेल आप ले जाइए, ले जाइए, ले जाइए, कहां ले जाएंगे? बैंक में ले जाइए, सीधा कैश अकाउंट के थ्रू आएगी, क्योंकि ये सेल्स कैश में आई थी और फिर आपने कैश को यहां डिपॉजिट कराया था। तो जी बीस लाख रुपए आपके पास इस तरह से आ गए। क्लियर है यहां तक की बात? सेल्स की डेट नहीं दी है कि कितने मंथली हुई, क्वार्टरली हुई, टोटल सेल पूरे साल की बीस लाख रुपए। लेकिन डबल एंट्री चल रही है, ध्यान रखना, डबल एंट्री चल रही है। जब तक डबल एंट्री चलती रहेगी अकाउंट का आपका फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन कभी गलत नहीं हो सकता। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस पेड चालीस हजार रुपए के, और वो पेबल भी है बीस हजार रुपए के। आ जाइए, तो जी आपने पे कितने कर दिए हैं? इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस चालीस के आपने पे कर दिए हैं, और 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 एक्सपेंसेस हैं कितने के? इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस हैं आपके चालीस हजार के तो पेड हो गए, प्लस पेबल कितना, आउटस्टैंडिंग कितना, बीस हजार रुपए, तो टोटल कितना हो गया सिक्सटी थाउजेंड। और ये बीस हजार और कहां दिखाओगे सर? ये बीस हजार दिखाएंगे यहां पर, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस पेबल। बस याद रखना डबल एस्पेक्ट डुअल एंट्री चलती रहनी चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने वो मिस कर दी तो क्वेश्चन गलत है। ठीक है सर, कैरेज आउटवर्ड सिक्सटी थाउजेंड का ये भी आपने पे कर दिया है, तो कैरेज आउटवर्ड आता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस में। कैरेज आउटवर्ड कितना अमाउंट पे किया है आपने कैरेज आउटवर्ड के लिए? फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी नहीं है सॉरी, सिक्सटी थाउजेंड है, और ये सिक्सटी थाउजेंड आपका जाएगा बैंक के अंदर भी। बाय कैरेज आउटवर्ड कितना अमाउंट जी? सिक्सटी थाउजेंड का अमाउंट। ठीक है सर, नेक्स्ट क्या है? एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस पे किए हैं पांच हजार रुपए के, तो ये लीजिए यहीं पे लिख दीजिए एंटरटेनमेंट एक्सपेंस, एंटरटेनमेंट टैक्स नहीं एक्सपेंस, पांच हजार रुपए। और इसके अलावा आपने इसको कहां और दिखाना है? इसको आपने दिखाना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर भी। तो जी मैंने यहां लिख दिया है एंटरटेनमेंट एक्सपेंस पांच हजार रुपए। हर एंट्री का डबल इफेक्ट। मिसलिनियस एक्सपेंसेस भी पे किए हैं पंद्रह हजार के, ये लीजिए मिसलिनियस एक्सपेंसेस पंद्रह हजार रुपए। ये पंद्रह भी कहां जाएंगे? ये पंद्रह जाएंगे आपके यहां पर मिसलिनियस एक्सपेंसेस पंद्रह हजार रुपए। उसके बाद टोटल परचेज दिए सत्रह लाख रुपए की, ये भी बैंक से ही पे हुए हैं, तो जी बाय परचेजेस सत्रह लाख रुपए की परचेजेस हैं, और सत्रह लाख रुपए और कहां दिखाया जाएगा? वो ट्रेडिंग में आ जाएगी, ओपनिंग स्टॉक तो आना नहीं है। तो जी आपकी परचेजेस हो गई सेवनटीन लाख रुपीस की। यहां तक किसी को कोई दिक्कत हो तो आप मुझे बता सकते हैं, आपको लगे कि कोई भी एंट्री आपने कैसे पोस्ट की है सर बता दीजिए, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। उसके अलावा टेलीफोन चार्जेस पचास हज़ार के पे किए गए हैं, टेलीफोन चार्जेस के लिए भी आप उसे यहीं पर डेबिट कर दीजिएगा, टू टेलीफोन चार्जेस। ये सब मैं अपने पास प्रॉफिट लॉस में डेबिट कर रहा हूँ। टेलीफोन एक्सपेंसेस पचास हज़ार, और ये पचास हज़ार आपका फिर से जाएगा बैंक में, बाय टेलीफोन एक्सपेंसेस पचास हज़ार। नेक्स्ट क्या है? ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस है और मेंटेनेंस एक्सपेंसेस है, दो अमाउंट और रह गए हैं फोर्टी फाइव और ट्वेंटी फाइव के। तो एक आपका ट्रैवलिंग का आ गया और आपका एक मेंटेनेंस का आ गया। ट्रैवलिंग के कितने हैं? 45, मेंटेनेंस के कितने हैं? 25, और उसके बाद आपने ये 45 और 25 और कहाँ दिखाने हैं सर? प्रॉफिट एंड लॉस में। तो लीजिएगा, आपके पास ट्रैवलिंग आ गया है 45 और मेंटेनेंस भी आ गया है 25, 45, 25, 45, 25, यानी कि जो जो खर्चा हुआ डबल इफेक्ट चल रहा है बस, और कुछ मुश्किल वाला काम ही नहीं कर रहे हम। ठीक है सर, यहाँ तक का तो पूरा हो गया, ये वाला पार्ट भी पूरा हो चुका है, ये वाला पार्ट भी हो गया। अब क्या बचा? अब बड़ा कुछ नहीं बचा है, सिर्फ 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 ड्राइंग्स बची हैं 60,000 की, जो कि बैंक से ही हुई होंगी। हमारे पास बैंक में जगह कम बच गई है एक्चुअली में, तो मैं इसे कहाँ लिखूंगा? ऊपर लिख दूँ कहीं पर? मैं यहाँ कहीं पर लिख देता हूँ बाय ड्राइंग्स 60,000। और ये ड्राइंग्स आप कहाँ और दिखाने वाले हैं? कैपिटल में से माइनस कर दीजिए। अच्छा, मैंने एक पॉइंट बीच में मिस कर दिया आई गेस, जी हाँ मैंने पॉइंट मिस कर दिया है, जो हमने एडिशनल कैपिटल लगाया था ना, वो पॉइंट मिस हो गया है शायद हमने, यस ये कुछ ये वाला पॉइंट मिस कर दिया है। अभी इसको भी कर लेते हैं। इसके पॉइंट के अकॉर्डिंग बेटा हमारे पास 2 लाख रुपए जो है वो सेविंग बैंक अकाउंट से बैंक में आए थे, तो इसकी एंट्री लिखिए, हमने एडिशनल कैपिटल लगाया था बिजनेस में 2 लाख रुपए, और ये 2 लाख रुपए आपको दिखाने हैं बैंक अकाउंट के अंदर कैपिटल की फॉर्म में। यहां पर आ गया 2 लाख। और, और, और आपने कुछ और पेमेंट्स भी कर रखी हैं बैंक के लिए। जो बैंक की पेमेंट्स हैं वो कौन-कौन सी हैं? एक तो आपने 7,000 रुपये डिपॉजिट पे किया है और आपने एक फर्नीचर भी परचेज किया है 10,000 रुपये का, जो कि बैंक से ही गया है। तो इसके लिए मुझे बैंक अकाउंट में ही ट्रीटमेंट करना पड़ेगा और मैं बैंक अकाउंट को थोड़ा सा ना नीचे करके दिखाना चाहूँगा। मैं इसको यहाँ कर दूँ क्योंकि जगह कम हो गई है बैंक अकाउंट की, तो मैं बैंक अकाउंट का जो कॉन्टिन्यूशन वाला पार्ट है वो नीचे दिखा रहा हूँ ऐसे करके। अब देख रहे हो आप, जगह कम पड़ जाए तो दिक्कत कितनी हो जाती है। तो मैं बैंक अकाउंट को नीचे आगे कंटिन्यू कर दिया मैंने, यहाँ पे दिखा दिया मैंने जी। मैंने टेलीफोन चार्जेस के लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट की है 7,000 रुपये की टेलीफोन कनेक्शन के लिए। तो जी सिक्योरिटी डिपॉजिट है, और सिक्योरिटी डिपॉजिट कोई खर्चा नहीं होता। सिक्योरिटी डिपॉजिट एक तरह से आपके लिए एक एसेट है, और ये 7,000 का एसेट आप दिखाएंगे कहाँ? बैलेंस शीट में।
सिक्योरिटी डिपॉजिट सात हजार रुपए। यहां तक कोई दिक्कत किसी को लगे तो बताना मुझे। और सिक्योरिटी डिपॉजिट के बाद एक और पॉइंट था कि आपने क्या परचेज कर लिया है, फर्नीचर भी परचेज कर लिया है। फर्नीचर कितने का परचेज किया आपने, दस हजार रुपए का। तो जी दस हजार का ये पॉइंट भी यहां आएगा और बैंक में जाएगी पेमेंट यहां पर बाय फर्नीचर दस हजार रुपए। सो फाइनली इसके बाद क्या बचा, ये पॉइंट पूरा हो गया, ये पॉइंट पूरे हो गए, ये ड्राइंग वाला भी आप कर चुके हो। डेप्रिसिएशन लगाना है पांच परसेंट बिल्डिंग के ऊपर, फर्नीचर के ऊपर दस परसेंट। तो जी बिल्डिंग के ऊपर डेप्रिसिएशन पांच परसेंट, डेप्रिसिएशन पांच परसेंट कितना बना सर, थर्टी थाउजेंड बनेगा, ये वैल्यू बचेगी फाइव सेवेंटी। यहां पर डेप्रिसिएशन लगेगा दस परसेंट, ये है हजार रुपये सिर्फ, ये हो जाएगा नाइन थाउजेंड। और ये दोनों के डेप्रिसिएशन थर्टी थाउजेंड और वन थाउजेंड जाएंगे यहां प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर। आप डेप्रिसिएशन लगा सकते हैं, दोनों में कितने कितने डेप्रिसिएशन लगे, depreciation on building thirty thousand to depreciation on furniture one thousand, दोनों डेप्रिसिएशन भी लगा दिया आपने। ये वाला पार्ट भी हमारा पूरा हो गया। सर बचा क्या, सर बेटा क्लोजिंग स्टॉक बचा है, क्लोजिंग स्टॉक लिखिए फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड अपने ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर, बस खत्म कर दीजिए। तो क्लोजिंग स्टॉक भी आ गया है पांच लाख पचास हजार का। और ये क्लोजिंग स्टॉक और कहां दिखाएंगे सर, बैलेंस शीट में दिखा दीजिए। ये लीजिए बेटा क्लोजिंग स्टॉक पांच लाख पचास हजार रुपए। जो क्वेश्चन की बातें थी वो हमने सारी लिख ली हैं। क्वेश्चन की बातें सारी लिखने के बाद अब हमारे पास क्या ही बचा है, हमारे पास बचा है क्लोजिंग करना। क्लोजिंग करने के लिए आपको सबसे पहले निकाला जाएगा जीपी। तो पच्चीस लाख पचास हजार में से आप यहां पे कैलकुलेट करेंगे जीपी, ग्रॉस प्रॉफिट जो आ रहा है। तो जी आपका ग्रॉस प्रॉफिट जो है बैलेंसिंग फिगर निकल के आएगा, दैट इज एट लाख फिफ्टी थाउजेंड। इस एट लाख फिफ्टी थाउजेंड के जीपी को लेकर आप नीचे जाएंगे, आप यहाँ पे लिखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट आठ लाख पचास हजार का, और इस आठ पचास के बाद अब आपका यहाँ पे निकलेगा नेट प्रॉफिट या नेट लॉस। चेक कर लीजिएगा क्योंकि कई बार हो सकता है कि नेट लॉस आ रहा होगा तो आपको लिखा हुआ काटना पड़ सकता है। तो पहले मैं आठ पचास में से माइनस कर लूँ, क्या क्या माइनस हो सकता है। आठ पचास minus one thousand minus thirty thousand minus twenty five thousand minus forty five thousand minus fifteen thousand minus sixty thousand minus sixty thousand minus आपका हो रहा है एक और थर्टी थ्री थ्री हंड्रेड माइनस करेंगे फाइव थाउजेंड माइनस करेंगे फिफ्टी थाउजेंड। तो जी नेट प्रॉफिट आ रहा है five twenty five seven hundred का। आई होप आप सब बच्चों का एग्जाम में ये आया हो। तो ये हो गया जी five twenty five seven hundred का नेट प्रॉफिट, और ये नेट प्रॉफिट जाएगा यहां पर प्लस नेट प्रॉफिट five twenty five seven hundred, इसमें प्लस करिए दो लाख, प्लस करिए तीन लाख, माइनस करिए साठ हज़ार, ये आपका हो गया nine sixty five seven hundred. लेकिन अभी भी दो चीज़ें बची हैं, एक आपका बैंक अकाउंट का बैलेंस बचा हुआ है जो हमें क्लोज करना है यहां पर लाकर, यहां पर जो बचेगा वो बैंक का बैलेंस कैरी डाउन हो जाएगा, बैलेंसिंग फिगर। तो मैं जो बैंक मैंने दो पार्ट में बनाया, मैं ऊपर से शुरू करके लेके आता हूँ, एक बारी चेक कर लेते हैं। तो जी बैंक में तीन लाख का ओपनिंग था, तीन लाख और लोन लिया था, बीस लाख रुपए की सेल आई थी, प्लस दो लाख रुपए का कैपिटल और आया था, अट्ठाईस लाख रुपए। पेमेंट में क्या क्या था आपके पास चेक कर लीजिए। साठ हज़ार रुपये की ड्राइंग्स थी, छः लाख रुपए की बिल्डिंग थी, चौबीस हज़ार का आपका लोन का इंस्टॉलमेंट गया था, फिर तेईस पाँच सौ पचास का इंस्टॉलमेंट गया था, तेईस हज़ार सौ का इंस्टॉलमेंट गया था, बाईस हज़ार छः सौ पचास का इंस्टॉलमेंट गया था, चालीस हज़ार का गया था, साठ हज़ार गया था, पाँच हज़ार और गया था, पंद्रह हज़ार और गया था। इसके बाद पंद्रह के बाद आपने दिए हैं सत्रह लाख रुपए परचेज के, उसके बाद आपने दिए हैं पचास हज़ार रुपये और, पैंतालीस हज़ार रुपये और, उसके अलावा पच्चीस हज़ार रुपये और, और नीचे जो दिया है आपने वो कितने दिया है, आपने दिया है सात हज़ार रुपये, माइनस दिया है आपने दस हज़ार रुपये। तो जी बैंक का जो बैलेंस बचा है वो है एट्टी नाइन सेवन हंड्रेड, और ये एटी नाइन सेवन हंड्रेड अब आप यहाँ दिखा सकते हैं अपनी बैलेंस शीट के अंदर। तो जी आपका जो बैंक का बैलेंस आया है वर्किंग नोट नंबर टू है या वन है, कौन सा है ये वर्किंग नोट नंबर हमारा बैंक का तो वन हो जाएगा ना, यस बैंक का वन हो जाएगा। तो ये वर्किंग नोट नंबर वन से आया है, कितना आया है ये एट्टी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। और एक चीज़ और क्लोज करनी है, एक चीज़ कौन सी क्लोज करनी है आपके लोन अकाउंट का बैलेंस। वैसे तो बताऊं मैं आपको, पंद्रह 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 पंद्रह, चार प्रिंसिपल गए हैं साठ हजार रुपए के, बाकी इंटरेस्ट तो वही पे हुआ है, डेबिट में भी लगा क्रेडिट में भी आया, वही सेम हो गया। तो एक्चुअली में जो इसका आंसर बचेगा वो दो लाख चालीस बचेगा, थ्री लाख माइनस सिक्सटी। आप चेक कर सकते हैं एक बारी, three lakh plus nine thousand plus eight five five zero plus eighty one hundred plus seven six five zero, ये बन जाता है तीन लाख तैंतीस हजार तीन सौ रुपये, तीन लाख तैंतीस हजार तीन सौ रुपये। यहाँ पर जो बचेगा वो बचेगा बैलेंस कैरिड डाउन, जिसमें से माइनस करेंगे चौबीस हज़ार, माइनस करेंगे तेईस पाँच सौ पचास, माइनस करेंगे तेईस हज़ार सौ, माइनस करेंगे बाईस छः सौ पचास, तो वही आ गया है जी दो लाख चालीस हज़ार। और ये दो चालीस मैं दिखा रहा हूं कहां पर, यहां पर लोन दो लाख चालीस हजार। अब इसको मैच कर लीजिए, अगर ये मैच कर गई तो आपका आंसर बिल्कुल परफेक्ट है। प्लस बीस हजार payable plus nine sixty five seven hundred, तो जी ये बन रहा है बारह लाख पच्चीस हजार सात सौ रुपये। और आपकी एसेट साइड की बात करें तो जी five seventy plus seven thousand plus nine thousand plus five fifty plus eighty nine seven hundred, बारह लाख पच्चीस हजार सात सौ रुपये। एग्जैक्टली मैच कर गई है बारह लाख पच्चीस हजार सात सौ रुपये। तो दस मार्क्स के अकॉर्डिंग थोड़ा सा लेंदी तो क्वेश्चन है, टाइम हमें भी करीबन आधा घंटा लगा, लेकिन आधे घंटे में मेरा पहला समझाने वाला पार्ट भी था, आपसे बात करने का पार्ट भी है, और जब एग्जाम में आता है तो ऐसे क्वेश्चन को अब आप सोचो बिना बैंक अकाउंट के इस क्वेश्चन को करना कितना मुश्किल है, हो ही नहीं सकता। जब तक आप पेमेंट नहीं करेंगे, पूरी वर्किंग नहीं दिखाएंगे तो मार्क्स कौन देगा आपको। और ये गलती ध्यान रखना, बैंक अकाउंट के अंदर यही चीज का ध्यान रखना है, या ऐसे कभी क्वेश्चन आपके सामने आए तो जगह जितनी ज्यादा हो सके छोड़ के चलिएगा। तो मैंने पूरा का पूरा क्वेश्चन आपके सामने कंप्लीट कर दिया है, आंसर मैच कर दिया है। जीपी कितना आया है इसका, जीपी देख लीजिएगा एक बारी। जीपी आया है आपका ये रहा आठ लाख पचास हजार रुपए। नेट प्रॉफिट कितना आया है पांच लाख पच्चीस हजार सात सौ रुपए। और जो बैलेंस शीट आपकी टैली हुई है वो हुई है बारह लाख पच्चीस हजार सात सौ रुपए के साथ। ठीक है बच्चों, तो फिर आज इतना ही रखते हैं। अगर किसी और क्वेश्चन में आपको डाउट लगता हो तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ये क्वेश्चन क्या आपने भी ऐसे ही किया, कुछ जीपी मैच हुआ या एनपी मैच हुआ या बैलेंस शीट भी मैच हो गई, तो और क्या चाहिए आपको, दस मार्क्स आपके पक्के हो जाएंगे। लेकिन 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 एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन ऐसे कभी भी शुरुआत में नहीं करने होते। और बहुत कुछ आसान आसान आया था यार, रेक्टिफिकेशन आसान आया था, बीआरएस आसान आया था, ट्रू फॉल्स आसान आए थे। ट्रू फॉल्स के रिगार्डिंग तो मैं पहले ही बता चुका हूं आपको छह के छह आंसर क्या थे।
उसके अलावा सब्सिडरी बुक्स थी यार, और भी बहुत सारे टॉपिक जो बहुत आसान थे। तो ऐसे टॉपिक्स को बाद के लिए रखते हैं क्योंकि ये टॉपिक में टाइम कंज्यूम होता है। बाकी उन क्वेश्चंस को कर कर जल्दी से अपना टाइम सेव करो और यहां आकर यूज करो। तो यही स्ट्रैटेजी रखनी होती है और आई होप आप आगे भी इसी स्ट्रैटेजी को फॉलो करेंगे। और CA INTER के अंदर तो यही टॉपिक, यही पहला पॉइंट, जैसा हमने क्वेश्चन अभी किया, ये पहला क्वेश्चन होता है हमारा accounts for incomplete record single entry system का। सो गाइस आज के लिए थैंक यू सो मच, जल्दी मिलेंगे आपसे और प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच बच्चों, बाय बाय।